वेलकम गाईज कैसे हो आप लोग तो आज हम रिव्यू करेंगे अप्रिलिया की SR150 को और गाईज इसके ओडो मीटर की रीडिंग हो गई है तेरा सो किलो मीटर तो आज फाइनली अपने इसका करते हैं रिव्यू और देखते हैं कि कैसी ये स्कूटर है और गाईज आपको बत आते हैं स्कूटर का लुक्स तो लुक्स वाइस नोडाउट वन आप दा बेस्ट लुकिंग स्कूटर है इस टिकरिंग बहुत अच्छी है पेंट बहुत अच्छा एक्प्रीम्यम इसकूटर की आपको फीरिंग देती है और जैसे क्या पे फ्रेंट से देखो यह यहाँ प आप देखो यहां पर SR Carvan लिखा हुआ है, यहां पर आप देखो आपको Carvan Finishing मिलती है, यहां Carvan Finish मिलती है, ऐसे ही यहां पर Carvan Finish मिलती है, तो overall looks wise मेरे हिसाब फे तो बहुत अच्छी है, इसकी आप ही Headlight देखो, Headlight भी कमाल की है, थोड़ा साला स्टाइलिंग की Headlight दी गई है, जो की Halogen Headlight ही है, आपको LED Headlight नहीं मिलती है, तो यही है, और looks wise बहुत अच्छी है, बहुत ही कमाल का लुक आपको आफर करते हैं, इसके जो टायर है, वो भी काफी वाइड टायर है, बड़े टायर है, इसमें आपको 120 by 70 के टायर मिलते हैं, और बड़े टायर हैं तो इसका जब बिल्कुल आप राइड करोगे तो आपको एडवाइंटेज मिलने वाला है, और अभी मैं इसको राइड करूँगा, और मैंने राइड किया है, बहुत कमाल की scooter है और ऐसे ही आप इसका रियर प्रफाइल देखो, रियर प्रफाइल है बहुत ही कमाल का लुक आपको द एक बहुत ही अच्छा package है, एक sporty look आपको आफर करती है, जैसे कि अगर इसी price segment में आप देखो, वैस्पा की भी scooter आती है, तो वो थोड़ा classic look आपको आफर करती है, लेकिन उसी price segment में आपको एक sporty scooter चाहिए, performance के लिए scooter चाहिए, तो केवल यही आपको option मिलता है, और बहुत segment है अभी आपको इसमें ABS का भी option मिलता है, तो ABS भी आप ले सकते हो, जो braking को और इंप्रूब करेगा, और इसमें आपको 150 CC का segment है, इसमें आपको 125 CC वाला variant भी मिलता है, इसका देखे है instrument console, तो इसमें आपको semi-digital instrument console मिलता है, जो कि इसका speedometer है, वो आपको analog में मिलता है, और इसकी switch की quality काफी अच्छी है, इसमें आपको यह देखो switches जो है, उनकी quality काफी अच्छी है, प्लास्टिक की quality काफी अच्छी है, और गाईज आपको बता दूँ, अगर मैं quality wise देखूं कि इसके जो fiber के material है, वो कैसे है, तो guys fiber के material आप देखो, चाहे जो sticker की quality देखो, quality wise तो यह तो हुई इसके looks की बात, और इसकी साथ आप देखो, इसमें जो friend के indicator है, यह भी look को improve करते हैं, ऐसे इसका जो rear के indicators है, वो बाहर निकले हुए हैं, जो कि जैसे आपको bikes में मिलती है, fully bikes में, और seat जो है, seat की अगर बात करें, तो seat भी काफी अच्छी है, और ज्यादा की साथ आप देखें, इसके जो space कैसा है, और चलाने में कैसी है, राइडिंग पॉस्चर कैसा है, तो देखो, राइडिंग पॉस्चर अच्छा है, मतलब अगर ride करता हूं, city में तो काफी मज़ा आता है, और जैसे कि आपको एक ची और दिखाता हूं, यहाँ पे आप जो फूट की position है, वो बहुत सही तरीके से adjust होती है, यह देखो, ऐसे, तो बिल्कुल आपको समझ नहीं आएगा कि यहाँ पे इसका जो leg spacer वो कम है, आप देखो, यहाँ पे पिलियन के लिए foot rest है, और यह foot rest है, पिलियन वाला, यह वाला, दोनों side वाला, यह काफी stylish लगत है, जिसको परिलिया के app से connect कर सकते हो, और अपनी bike को track कर सकते हो, तो यह अच्छी बात है, मतलब safety को भी improve करता है, और एक अच्छा feature है, बोल सकते हो, अब देख लेते हैं, इसका under seat storage हमें कितना मिलता है, तो guys आपको उता दूँ, इसका under seat storage खोलने के लिए आपको चाबी यहां से निकाल के यहां पर लगाना पड़ेगा, जो कि मुझे लगता है कि अगर वहीं से यह under seat storage भी open होता, तो अच्छी बात होती, तो under seat storage में space ज्यादा नहीं है, मतलब डेफ तो है, बट जो जगह है, वो ज्यादा नहीं है, मतलब यहां पर आपका जो full size helmet है, वो नहीं 8cc का 4 stroke single cylinder air cool engine मिलता है, और power देखें, तो इसमें आपको 10.25 PS की power और 11.4 newton meter का torque मिलता है, तो power काफी अच्छी है, scooter के हिसाब से power आपको feel होती है, torque आपको feel होता जो आप इसको ride करते हो, ठीक है, और performance के लिए तो बहुत अच्छी है, अभी मैं ride करके आपको जो भी आगे का जो experience हो, अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो engine के टर्म्स में आपको ये आपको बता दूँ, 150 CC की scooter है और ये अभी बोल सकते हो कि ये पहली segment की 150 CC की scooter है, performance scooter बोल सकते हूँ आप इसको, दूसरी scooter से आप इसको compare नहीं कर सकते है, 125 CC, 100 CC की scooter से आप इसको compare नहीं कर सकते, price तो अभी चलो इसको मैं राइट करता हूं अपना एक्स्पीरियंस लगी मुझे तो सबसे पहले अगर देखे राइडिंग पॉस्चर तो काफी अच्छा है मतब सिटी के लिए अच्छा है लेगरूम आपको कम दिखता है बट कम है नहीं आपके लिए काफी अच्छा है और इसी के साथ अगर मैं इसका पीकप बता हूं तो पीकप तो भाई अच्छा है थोड़ा सा मतलब इनीशियली जैसे आप स्टार्ट करते हो आपको लगता थोड़ी स्कूटर है भी है क्योंकि दूसरी स्कूटर से एक्च्छल में यह आपको हैवी फीलिं के साथ साथ इसका जो एक्जॉस का साउंड है वह बहुत अच्छा भी मैं आपको सुनाने वाला हूं जैसे आप इसको थोटल इंक्रीज करते हो तो जो एक साउंड आता है एक्जॉस से वह अलग ही लेवल काता है तो आपको और वह थोड़ा सा कॉंफिडेंस बढ़ाता है और आपको मज़ा आता है राइट करने में तो हैंडलिंग बहुत अच्छी है और कॉर्नलिंग बहुत अच्छी है टायर वाइड है तो जिसे आप कॉर्नल से लेते हो वहां भी आपको अच्छा रिस्पांस देती है और सिटी में हैंडल करने में भी दिक्कत नहीं है ब्रे से चली जाती है अगर आप थोड़ा सा हाँ टाइम लेती है जाने में क्योंकि स्कूटर है उतना एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं बट यह 100 प्लस ऐसा नहीं है कि 100 प्लस जाने में और हेंडिंग बहुत अच्छी है, तो अवरॉल काफी है, अब कमफर्ट की अ mandaribas करूं में तो सीट की कमफर्ट हूँ हैं न दूसरे के छंपरिजन में कर रहे हो आपको बाइक नहीं खरीदनी है आप स्कूटर ही अच्छा लेना चाह रहे हो तो अप्रिलिया की आपके लिए बेस्ट आप से हैं अब अगर बात करें इसकी प्राइज की तो यह ऑन रोड पड़ी थी एक लाख एक हजार रुपए और डिस्काउंट वगेरा लगा लगा और इसके बारे में आपका क्या थॉट्स हैं कमेंट बॉक्स में बता सकते हो और आप इसको मतलब इस स्कूटर को कौन सी स्कूटर से कंपेर करना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में बताओ बस मिलते हैं नेक्स वीडियो पे सेवसों